हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम आपके लेके आए हैं चने की सब्ज़ी और जिसे हमने बिना प्याज लहसुन के बनाया है और ये बहुत ही टेस्टी बनी है। बिल्कुल पंजाबी जैसे बनाते हैं वैसे ही टेस्टी बनी है ये सब्ज़ी। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए हमने एक कटोरा चना लिया है और उसे रात भर भिगो दिया था पानी में। अब हम इसे बॉईल करेंगे। इसमें हमने दो कटोरा पानी डाला है और दो आलू को काट के डाला है और हाफ टी स्पून नमक डाल रहे हैं। अब इसको हम बॉईल करेंगे। हमने दो विसल हाई फ्लेम पे दिए और दो विसल सिम पे दी है। जब तक हमारे चने बॉईल हो रहे हैं, हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके हमने चार टीस्पून साबुत धनिया लिया है, उसमें आधा टीस्पून जीरा डाल रहे हैं, एक टीस्पून सौंफ डाल रहे हैं, दस से पंद्रह काली मिर्ची डाल रहे हैं। अब इसमें दो इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग और थोड़ी सी मेथी ली है, क्योंकि क्योंकि मेथी दाना चने को डाइजेस्ट करने में हेल्प करती है। अब हम इसको थोड़ा रोस्ट करेंगे, थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए। इसमें हम सूखी मिर्चा भी डालेंगे, लाल मिर्च। आप ज़्यादा ले सकते हैं, मैंने एक ली है, हमारे घर में तीखा कम खाते हैं, इसके लिए मैंने एक ही ली है। अब इससे एरोमा आ रहा है, ये रोस्ट हो गया है। अब इसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इन मसालों का हम एक पाउडर बना लेंगे। अब इसमें हम दो टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा चॉप करके डाल देंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। एक हरी मिर्ची भी डालेंगे, आप ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इसका एक पेस्ट हमने बना लिया है और अब हमारे चने भी बॉयल हो चुके हैं। अब हम एक कटोरी में आधी टीस्पून हल्दी पाउडर लेंगे, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर लेंगे, आधा टीस्पून धनिया पाउडर लेंगे, आधा टीस्पून जीरा पाउडर लेंगे, आधा टीस्पून chana masala लेंगे और आधा टीस्पून काला नमक लेंगे। अब इनको पानी डाल के एक घोल बना लेंगे, क्योंकि इससे मसाला अच्छा कलर देगा हमारे चने की सब्ज़ी में। अब हमारे आलू और चना बॉयल हो चुके हैं, हम आलू को एक बाउल में निकाल लेंगे और इन्हें अच्छे से मैश करेंगे। इसे हम ग्रेवी में डालेंगे, जिससे हमारे जो चने की ग्रेवी है बहुत ही थिक लगेगी और बहुत ही अच्छा कलर आएगा। ये मैश हो चुके हैं। अब हम एक कढ़ाई में चार टीस्पून तेल डालेंगे। सर, हमने सरसों का तेल लिया है, उसमें एक तेज़पत्ता डाल रहे हैं, आधा टीस्पून जीरा डाल रहे हैं, आधा टीस्पून अजवाइन डाली है ताकि ये डाइजेशन में हेल्प करे और थोड़ा सा हींग डाला है। अब इसमें हम टमाटर और का जो पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे।
अब हम इसमें आधा टीस्पून नमक डालेंगे और इसे चला अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे कवर कर देंगे ताकि हमारे टमाटर अच्छे से बॉईल हो जाए। ये बॉईल हो चुके हैं। अब हम इनमें मसाला मिक्स करेंगे। हमने ये मसाला बनाया था, इससे मसाला जलेगा भी नहीं और बहुत अच्छा कलर देगा हमारी ग्रेवी में। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छे से सिकने देंगे ताकि ये तेल छोड़ दे। मसाले तेल छोड़ रहे हैं। अब हम इनमें आलू को जो मैश किया था वो मिक्स कर देंगे और बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कि इस तरीके से मिक्स हो जाएँगे फ्रेंड्स कि पता भी नहीं चलेगा कि हमने इसमें आलू मिक्स किया है और हमारी ग्रेवी बहुत थिक लगेगी। फ्रेंड्स, अगर मसाले में आपके पास कुछ नहीं हो तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि एक अच्छी हाउसवाइफ वही होती है जो कम चीज़ों में अच्छा खाना बना के खिला दे। तो फ्रेंड्स, ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आपके chaat masala नहीं हो तो आपको वो डालना कंपलसरी है, आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा ये आलू का मसाला अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसमें boiled chana डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, मेरी एक पंजाबी फ्रेंड थी थी नहीं मतलब है वो अभी भी, तो उसने मुझे बताया था कि वो राजमा, छोले और चने जब भी बनाते हैं वो इस प्रोसेस तक बनाते हैं, पर इसके बाद वो एक प्रोसेस और ऐड करते हैं, वो इन सबको वापस एक विसल देते हैं, जिससे मसाला अच्छी तरीके से राजमा, चावल या छोले जिस जो भी हो उन सब में अच्छी तरीके से चला जाता है और इस रेसिपी का टेस्ट बढ़ जाता है। तब से फ्रेंड्स मैं भी ऐसे ही करने लगी हूँ और सच में ग्रेवी का टेस्ट अलग ही निखर के आता है, उसका कलर ही बहुत अच्छा आता है। तो अब हम वापस को एक विसल देंगे। फ्रेंड्स, अब इसमें हाफ टी स्पून हम शुगर ऐड करेंगे, इससे सब्जियों का बैलेंस, जो मसालों का बैलेंस एकदम बना रहेगा। एक विसल और लगा चुके हैं, हम इसे खोल रहे हैं। हमारे चने देखिए आप कितना अच्छा कलर आया है फ्रेंड्स। अब इसमें थोड़ी सी kasuri methi डालेंगे और आधा टीस्पून अमचूर पाउडर डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गरम मसाला अब हम ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हम ऑलरेडी सेक के डाल चुके हैं। और इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे। एक चम्मच घी डालेंगे फ्रेंड्स, इससे बहुत अच्छा एरोमा आएगा, बहुत ही रिच लगेंगे आपके चने।
अब इसमें थोड़ी सी गार्निशिंग कर देंगे धनिया पत्ती से और इसको थोड़ी देर बंद करके रख देंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे चने रेडी हो गए हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं। अब इन्हें बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि कितना थिक हुआ है और इसमें आलू इतने अच्छे से मिक्स हो गए कि आपको अलग से लगेगा नहीं कि आपने इसमें आलू डाला है। आप देख सकते हैं कि इससे धुआँ निकल रहा है और फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत टेस्टी बने हैं। वैसे तो हमारे चने तैयार हो गए, पर आप चाहें तो इसमें और एक तड़का दे सकते हैं। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। हमने एक टीस्पून घी लिया है, उसमें थोड़ा सा जीरा डाला है, थोड़ी सी अजवाइन डाली है और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और एक मिर्ची। अब इस तड़के को हम इसके ऊपर डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे चने बिल्कुल रेडी हो गए। फ्रेंड्स, पहले ऐसा होता था कि मुझे जब लगता था कि चलो कुकर में एक ही बार चढ़ाओ सब्जी, मसाले सेको और इसी में डाल दो, चने तैयार। पर जब से हम ये चैनल में अपने वीडियोस अपलोड करने लगे तो हमारी हमेशा कोशिश रहती है कि हम बेस्ट तरीके से सब सब्जी को बना के दें। भले ही थोड़ा प्रोसेस लॉन्ग हो, कोई बात नहीं, पर सब्जी हमारी बहुत टेस्टी बननी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आई होप आप सबको पसंद आई होगी और अगर आपको पसंद आई तो हमारी इस रेसिपी को प्लीज़ लाइक कीजिएगा। Thank you so much for your continue supporting. And friends, ये बिना प्याज और लहसुन के है तो आप किसी भी फेस्टिवल पे भी इसको बना सकते हैं। Thank you so much friends.